डालटनगंज जिले के बसरिया पंचायत के रहने वाले अनोद ने शौचालय बनवाने के लिए अपनी बकरियों को बेच दिया था। सरकार ने अनोद के इस कदम की प्रशंसा तो की, लेकिन रोजी रोटी का कोई इंतजाम नहीं किया। अनोद 70% दिव्यांग है और कोई बड़ा काम नहीं कर सकते। साल 2008 में अनोद को दिव्यांग सर्टिफिकेट मिला था, जिसके बाद से वे पेंशन के लिए लगातार सरकारी कार्यालयों के चक्कर काट रहे हैं।
जी, पंचायत भवन में आया था तो उस समय इन्हीं को ले गए थे और भरवाया है उसमें।
फॉर्म भरवा दिए हैं।
जी।
उम्मीद है कि इनको पेंशन मिलने लगेगी।
जी, उम्मीद है।
अच्छा,
बकरियों को बेचकर शौचालय बनाने वाले अनोद को पिछले दिनों जिले के उपायुक्त के निर्देश पर जिला समन्वयक कनकराज और जिला प्रेरक नवाज ने सम्मानित किया था। अनोद के इस काम से प्रभावित होकर जिला प्रशासन ने उसे गांव स्तर पर स्वच्छ भारत अभियान का मोटिवेटर बनाया है। प्रोत्साहन राशि भी देने की बात कही जा रही है, लेकिन इतना सब कुछ होने के बावजूद अनोद को दिव्यांग पेंशन तक मिलने की कसक साफ दिखाई देती है।
कुछ नहीं मिलता है।
कभी इसके लिए आवेदन दिए?
हाँ, दिए थे आवेदन।
आपका विकलांग का प्रमाण पत्र बना हुआ?
जी हाँ, 70% है।
अच्छा अच्छा
2008 में बनवाए हम इसको।
अच्छा। और किसको कागज वगैरह दिए हैं आवेदन वगैरह?
ये आंगनबाड़ी अथी सेविका के।
अच्छा, आपको एक तरह से सरकार जो अपने पैसे से शौचालय बनाए हैं तो इसके लिए सरकार आपको प्रेरित कर रही है, आप भी लोगों को प्रेरित कर रहे हैं, लेकिन पेंशन आपको नहीं मिल पा रहा है।
हाँ, वही बात, बहुत दुख होता है हमको।
कितना दुख होता है इससे? अगर पेंशन मिलता।
मिलता तो और हम उत्साहित रहते।
दिव्यांग अनोद को शोहरत मिली, सम्मान भी मिला, लेकिन आज भी उनकी आर्थिक स्थिति नहीं सुधरी है।